इन दिनों बढ़वानी चिले में पानी को लेकर रहवासियों को काफी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है। जहां विकाद एक महीने से वाट सोला के महला वासियों को पानी की किल्लत बनी हुई है जिसको लेकर महिलाओ और पुरुशों में काफी आक्रोश है। और वह नगरपालिका से पानी देने की मांग कर रहे हैं। देखें इस पर हमारी एक खास रिपोर्ट। रहवासियों ने मुझे कॉल किया था मैं राकिश सिंग्जादा हूं नेता प्रतिपक्स बढ़वानी नगरपाली का परिश्द। तो मैं यहां आओं मैंने यहां देखा फोन तो काफी दिनों से आ रहे हैं कि यह कुछ 25 गर हैं इस नाई महुले के अंदर यहां विगत एक मेने से लगातार पानी की लगातार किलत बनी विए। टेंकर भी हो तो टेंकर से भी इतने महुलेवासियों को पानी नहीं पहुचा ज़रा मैं कि रहा हूं सवाल वाड नंबर 16 कानी पूरे नगर की विवस्ता अस्तिवेस्ट पड़ी है मैं सीमो साब से आगर करता हूं कि इमर्जेंसी के रूप में जो पानी की जल्द समस्या बनीवी एक इमर्जेंसी मीटिंग आहूद की जाए नगर परिशत की ताकि समस्या के निवारन के लिए सब के सुजाओ आएं और उस पर काम किया जाए मैं यह कह रहा हूं कि अगर जरुवत पड़ रही हो तो नए पंप खरीदें नई मोटरें खरीदें और नगर पाली का जल्ली से जल्द वेवस्ता करकर आम नगरवाशियों को पानी की समस्या से निजात दिलाएं मेरा यह कहना है मेरा नाम रुपाली शर्मा है हम लोग वाड नंबर 16 नाई मोहला में रहते हैं हमारे हैं विगत एक महिने से बिल्कुल पानी नहीं आ रहा है पानी आता है तो ज पानी किस वजे से नहीं आ रहा है अभी हम लोग कुए से पानी लेकर आते हैं और उसी से हमारा गुजर्बसर चलता है और जो पार्शत मोहदय द्वारा टेंकर भेजा जाता है उससे काम चलता है लेकिन एक टेंकर में पूरा मोहला तो नहीं समा सकता तो वो भी एक समस्या पानी की समस्या आ रही है और लगातार नगरफली का उसकार निगरानी रही है इसकारण से परियाप्त मातरम पूर्ती नी हो पार रही है इस पर भी हम काम कर रहे हैं इस पूरे मामले की बाद अब देखना होगा कि नगरफली का कब तक महले में हो रही पानी की किल्लत से रहवासियों को रहत देने का कारे करती है ब्यूरो रिपोर्ट एमपी न्यूस बढ़वानी